यह है Land Rover Defender 110 और इसका मैं अब आपको airmatic suspension दिखाने वाला हूँ, अभी यह काफी उच्छा यहाँ पे उठा हुआ है, मैं दिखा देता हूँ आपको यह देखिए, यहाँ पे यह airmatic suspension है इसका, यह देखिए, सो यह अभी हमने बहुत ज्यादा maximum उपर किया हुआ है, विने भी आप पीछे खड़ा हुआ है, और देखो कितना ऊपर तक गाड़ी है, यह देखिए, और अब इसको यह down कर सकता है, तो down, यह देखिए, अब आपको पता लग रहा होगा, कि गाड़ी नीचे जारी है, और यह काफी नीचे चली जाती है, इसकी ground clearance 218 mm है, अगर आप इसको करते हैं, और अगर आप पूरा आप करते हैं, तो आप इसको अपटू 290 mm तक ले जा सकते हैं, तो भाई, बहुत ज्यादा होती है, 290 mm ground clearance, जो भी off-roading करते हैं, जो कहीं भी जाना जाते हैं, कैसे भी terrain पे, तो मज़ा आ जाएगा, यह बटन्स यहाँ पे है, काफी झाल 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 झाल झाल